जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे साथियों, आ चुके हैं एक और ज़बरदस्त नई भर्ती के साथ। कौन सी भर्ती है दोस्तों आपके लिए? यह है साथियों Haryana police constable भर्ती दो हज़ार चौबीस। जी हाँ साथियों, Haryana police constable में भर्ती निकली है। छप्पन सौ पदों पर यह भर्ती है, जिसमें महिला कांस्टेबल और पुरुष सभी के लिए यहाँ पर भर्ती है। बटालियन में भी एक हज़ार पद निकले हैं साथियों, जो कि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन की चर्चा हम करेंगे। पूरा का पूरा जो नोटिफिकेशन है वो आपको यहीं पर स्क्रीन पर ही क्लियर करवा दूंगा, एक भी डाउट नहीं छोड़ेंगे। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बोर्ड पर ही समझा दी जाएंगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो भी होगा वो सारी की सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर कर दूंगा। ठीक है साहब, एज क्या है, योग्यता क्या है, चयन कैसे होगा, फिजिकल मेडिकल क्या क्या होने वाला है, ठीक है, वेतन कितना मिलेगा, सारी की सारी जानकारी आपको क्लियर कर दी जाएगी और बिल्कुल भी डाउट नहीं छोड़ा जाएगा। तो अभी तक आप नहीं जुड़े हैं चैनल से तो फटाफट से Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी भर्तियों की जानकारी दी जाती है। चलो शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं राजेश गुजर स्वागत करता हूं आप सभी प्यारे साथियों का Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल में। आओ जी फटाफट से इस हरियाणा पुलिस के पूरे के पूरे नोटिफिकेशन को क्लियर कर लेते हैं, सारी चीज़ें समझ लेते हैं। देखो जी, Haryana police constable भर्ती दो हज़ार चौबीस, पुलिस कांस्टेबल जिसमें महिला और पुरुष दोनों के लिए भर्ती है। छप्पन सौ पदों पर यह नोटिफिकेशन जारी हुआ है। एज क्या है, योग्यता क्या है, फिजिकल कैसा होगा, फीस क्या लगेगी, चयन कैसे होगा, वेतन कितना मिलेगा, सारी की सारी जानकारी आपको दी जाएगी। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। ठीक है साहब, ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होंगे? दस सितंबर दो हज़ार चौबीस से ऑनलाइन आवेदन शुरू होने वाले हैं। यानी कि अब दस सितंबर जैसे ही आएगी तो दस सितंबर से आपके आवेदन शुरू हो जाएंगे और लास्ट डेट चौबीस सितंबर दो हज़ार चौबीस रहने वाली है साथियों। यानी कि चौबीस सितंबर तक आप इसमें आवेदन कर पाओगे। तो कितने दिन का समय मिलेगा? चौदह दिन का आपको समय दिया जाएगा। ठीक है साहब, पूरी जानकारी को समझेंगे। फिर भी आपके मन में कोई डाउट हो, कोई शंका संकोच हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम आपका जवाब जरूर देंगे। और आपको पूरा का पूरा नोटिफिकेशन टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा। तो Omveer Rojgar के टेलीग्राम को भी आप सभी साथी ज्वाइन जरूर करें। ठीक है साहब, आ जाओ अब इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में चर्चा कर लेते हैं। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपको अच्छी प्रकार से दिखाई दे रहा होगा। ये है साथियों आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि हरियाणा पुलिस का है साहब। ठीक है जी, हरियाणा पुलिस का है, जिसमें देखो आप ओपनिंग डेट आपकी कब से रहेगी? दस सितंबर दो हज़ार चौबीस से फॉर्म शुरू होंगे और क्लोजिंग डेट लास्ट डेट रहेगी चौबीस सितंबर दो हज़ार चौबीस। फीस की डिटेल जीरो फॉर्म फीस, किसी की भी फॉर्म फीस नहीं ली जाएगी साथियों इसमें। ठीक है साहब, फॉर्म फीस आपकी बिल्कुल भी नहीं लगने वाली है। और ये जो पूरा का पूरा नोटिफिकेशन है ये आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा साथियों। Omveer Rojgar के टेलीग्राम को आप सभी साथी ज्वाइन करें, क्योंकि वहां पर जो भी भर्तियां निकलती हैं, भर्तियों से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन आते हैं, जो भी खबरें आती हैं भर्तियों की, सीधी की सीधी टेलीग्राम पर डाल दी जाती हैं। तो आप सभी साथी टेलीग्राम से अवश्य जुड़ जाएं, क्योंकि वहीं पर आपको प्रूफ मिलता है। ठीक है साहब, बिल्कुल। अब आ जाओ, इसकी पूरी बात कर लेते हैं। पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। इसकी जो भी बातें हैं वो हम अच्छी प्रकार से समझ लेते हैं। इनविटेशन ऑफ एप्लीकेशन, इसमें साथियों देखिए आप छप्पन सौ पोस्ट पर यह भर्ती निकली है, जिसमें online application are invite of direct recruitment छप्पन सौ पदों पर है। Police department from the common eligibility test C E T होना चाहिए साथियों, ठीक है ना। इसमें देखो सी ई टी और बारहवीं पास, यह इसमें योग्यता है। जो भी साथी भाई बहन सी ई टी दे चुके हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर किसी ने बारहवीं लेवल वाली सी ई टी एग्जाम नहीं दी है तो वो इसमें फॉर्म नहीं भर पाएगा। सबसे पहले क्लियर कर देता हूं, ये पहला डाउट है। ठीक है साहब, ये भर्ती सी ई टी में है। पुलिस कांस्टेबल की भर्ती राजस्थान में भी सी ई टी से होती है, हरियाणा में भी सी ई टी से होती है। जो भी साथी सी ई टी नहीं दिए हैं वो इसमें फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ठीक है जी, पुलिस डिपार्टमेंट हरियाणा की भर्ती है, ये क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी है साहब। ठीक है जी, बारहवीं पास और सी ई टी। अब देखो चार हज़ार पद मेल कैंडिडेट जनरल ड्यूटी, यानी कि साथियों सामान्य ड्यूटी जो थानों में पुलिस होती है वो भर्ती है ये, जिसमें चार हज़ार पद वो पुरुषों के लिए है यहाँ पर मेल, जिसमें चार हज़ार तो हो गए पुरुष और छह सौ पद हैं साथियों फीमेल कैंडिडेट कांस्टेबल के, जो कि महिलाओं के हैं। छह सौ पद महिलाओं के हैं। जनरल ड्यूटी है, थानों में आपकी ड्यूटी रहेगी साथियों, जो पुलिस थानों में रहती है उनके ये भर्ती है। और हजार पद हैं साथियों मेल कांस्टेबल के, जो कि इंडिया रिजर्व बटालियन, जो बटालियन हम बोलते हैं उस बटालियन के हजार पद यहाँ पर हैं, केवल पुरुषों के लिए। केवल किसके लिए? पुरुषों के लिए। महिलाएं इस बटालियन में आवेदन नहीं कर पाएंगी। सभी अपनी सीटें भी देख सकते हैं, जनरल की चौदह सौ चालीस, एस सी की सात सौ बीस, इस प्रकार से पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, उसको आप अच्छी प्रकार से समझ सकते हैं। ठीक है जी। Education qualification ten plus two, recognition education board institute, किसी भी बोर्ड से बारहवीं पास होने चाहिए और प्लस में सी ई टी एग्जाम आपने दिया हो तो ही आप इसमें फॉर्म भर पाओगे। वेतन इक्कीस हज़ार सात सौ आपको मिल जाएगा। एज की बात करें तो अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट इसमें फॉर्म भर सकते हैं। एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को एज की गणना की जाएगी। एक्स सर्विसमैन है वो भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। ठीक है साहब। अच्छा, अब आगे की बात कर लेते हैं। छूट भी है इसमें, छूट भी है इसमें S C, S T, E W S category को पाँच साल की छूट दी गई है, जो कि आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए पाँच वर्ष, पाँच वर्ष की छूट मिलेगी साथियों, ठीक है, शेड्यूल कास्ट वगैरह इन सबको, ठीक है साहब। सिलेक्शन प्रोग्राम में बता दूं आपको, क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन एग्जामिनेशन, इसमें साथियों क्या होगा, हरियाणा पुलिस में सबसे पहले जो क्वालिफाइंग टेस्ट, यानी कि साथियों आगे बढ़ते हैं, एक बार ऊपर दिखा देता हूं आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ सके ताकि आपको क्वालिफाइंग टेस्ट, इसमें सबसे पहले सी ई टी का मामला है। सी ई टी में जो दे चुके हैं एग्जाम वो इसमें फॉर्म भर पाएंगे, उनका होगा फिजिकल, ठीक है जी। फिजिकल में भी देखो पी एम टी, पी एम टी में साथियों तुम्हारी हाइट वगैरह जो है, दौड़ दाड़, ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है जी। फिजिकल में हाइट वगैरह मापी जाएंगी और ये सारी चीज़ें हो जाएंगी, जिसमें आप आगे देख सकते हैं और भी क्लियर कर देंगे इसकी सारी चीज़ें, ठीक है साहब। आप देखो इसमें पी एस टी, पी एस टी देखो भाई, physical screening test P S T, P S T में भी आपका जो भी दौड़ दाड़ वगैरह है वो सारी चीज़ें हो जाएंगी। मेल कैंडिडेट को ढाई किलोमीटर की दौड़ है, बारह मिनट का समय मिलेगा। महिला कैंडिडेट को एक किलोमीटर की दौड़ है, छः मिनट मिलेगा। एक्स सर्विसमैन की एक किलोमीटर की दौड़ होगी, पाँच मिनट का समय दिया जाएगा। ये है साथियों आपकी पूरी पूरी जानकारी दौड़ वगैरह की, ठीक है साहब। अच्छा, और आगे बात करते हैं, टेस्ट होगा भाई, इसमें एग्जाम होगा तुम्हारा, ठीक है ना। सिलेबस वगैरह आप सारी चीज़ें वहां पर देख पाओगे। आपको यहां पर टेलीग्राम पर ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन डाल दिया गया है। अब बात करते हैं हम आगे किसकी, इसमें वेटेज रहेगा तीन नंबर का, ठीक है जी। तीन नंबर में एन सी सी के नंबर मिलेंगे, N C C certificate A B C, तो ए सर्टिफिकेट का एक नंबर, बी सर्टिफिकेट के दो नंबर और सी सर्टिफिकेट के तीन नंबर आपको मिलेंगे अगर एन सी सी है तो, ठीक है जी। सिलेबस वगैरह नॉलेज टेस्ट होगा साढ़े चौरानवे नंबर का, जो कि आप अच्छी प्रकार से देख सकते हैं। The test paper cell भी ये देख लीजिए, general study, general science, current G K, general reasoning, ठीक है, numerical ability, agriculture, animal husbandry वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं आराम से। ये पूरा का पूरा सिलेबस आपको दिखाई देगा, जो कि टेलीग्राम पर डाल दिया गया है। सभी साथी टेलीग्राम से जुड़ जाएं और वहीं पर आपको ये पूरा का पूरा क्या मिलेगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है साहब। ओ बी सी वगैरह के जो सर्टिफिकेट हैं वो अपने सर्टिफिकेट लगा देना भाई, ठीक है जी। अच्छा, आगे और भी देख लेते हैं, इसमें कुछ भी नहीं बचा है साथियों, एक्स सर्विसमैन वगैरह ये सारी चीज़ें हैं, इनको भी छूट दी जाएगी। तो ये है पूरा का पूरा नोटिफिकेशन साथियों, I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। हरियाणा पुलिस का पूरा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, तो सभी साथी टेलीग्राम से जुड़ जाएं भाई, टेलीग्राम पर ही आपको ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि देश में जितनी भी भर्तियाँ निकलती हैं तमाम भर्तियों की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और एकदम आसान और सरल भाषा में संपूर्ण जानकारी के साथ आपको समझाते रहते हैं। जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूंगा एक और ज़बरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को जय हिंद, जय भारत।